Welcome to my channel. दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि यदि आप इस Aloevera के जेल को सुबह नहाने से पहले यदि बालों पर लगाएंगे तो बाल लंबे, घने, सिल्की और शाइनी हो जाएंगे। वर्ल्ड बेस्ट रेमेडी आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ दोस्तों। Aloevera के बारे में तो शायद आप सभी को पता होगा कि हमारे बालों के लिए कितना फ़ायदेमंद है। हम सभी को अपने घर पर Aloevera का पौधा ज़रूर लगाना चाहिए। मैंने तो अपने घर में अलग-अलग तीन चार गमलों में Aloevera का पौधा लगाया है। हमारे बालों के लिए सबसे बेस्ट है दोस्तों। बाज़ार में तो तरह-तरह की शैम्पू आती हैं, ऑयल आते हैं, परंतु आप Aloevera का जेल का उपयोग जरूर करें और ख़ासकर सुबह बाल धोने से पहले आप इस Aloevera जेल को अपने बालों पर ज़रूर लगाएं। सप्ताह में दो से तीन बार आपको इसे लगाना है। आप कम से कम दो सप्ताह तो ज़रूर ट्राई करके देखें मेरे कहने से। बाल, बालों का झड़ना बिल्कुल ही रुक जाएगा, साथ ही साथ बाल आपके जड़ से काले भी होने लगेंगे। जो सफ़ेद बाल हो गए हैं, दो मुँहे बाल हो गए हैं या बाल बहुत ज़्यादा टूट रहे हैं, उससे भी आपको फ़ायदा मिलेगा। बालों का टूटना बंद होगा, बालों में मजबूती आएगी और साथ ही साथ यदि स्कैल्प में किसी तरह की परेशानी है, डैंड्रफ है, तो उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा। बहुत ही बढ़िया नेचुरल रेमेडी है। केवल दो चीज़ों से हम इस रेमेडी को बनाने वाले हैं। कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बहुत कम सामान में, बहुत कम समय में, बहुत आसानी से बनने वाली ये नेचुरल रेमेडी है। तो सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, Aloevera की फ्रेश पत्ती लेना है। आप सबको अपने घर पर पौधा लगाना है दोस्तों, और मैंने इसके कई वीडियो शेयर किए हैं। यदि आपके पास पौधा नहीं है तो आप किसी नर्सरी से छोटा सा पौधा ले आएं। ये इतनी तेज़ी से फैलता है Aloevera का पौधा, बहुत ही तेज़ी से इसके नए नए बेबी प्लांट निकल आते हैं। रोज़ आपको मतलब सप्ताह में दो बार यूज़ करना, जब भी यूज़ करना केवल एक छोटी पत्ती का ही आपको काम है, वापस इसकी ग्रोथ हो जाती है। तो इस तरह से मैंने Aloevera की पत्ती को काट लिया है और इस तरह से उसका जेल निकाल लिया है। आप चाहें तो चम्मच से मैश करें, यदि टाइम नहीं है तो ग्राइंडिंग जार में डालकर बढ़िया अच्छा इसका फाइन पेस्ट बना लें। एक बार बनाकर रख लें दोस्तों कि सप्ताह में आप दो से तीन बार यदि इसका इस्तेमाल करेंगे तो बार-बार आपको बनाना नहीं पड़ेगा। और इतना जो जेल बना है दोस्तों, ये आपको कम से कम दो से तीन बार चल जाएगा। तो फ्रीज में स्टोर करें, परंतु फ्रीज में आप सोचेंगे अरे ये तो रखे रखे ठंडा हो जाएगा। दो तीन दिन बाद जब आपको लगाना है तो थोड़ी देर आप इसका, इस जेल को बाहर निकाल कर धूप में रख दें ताकि थोड़ी सी गर्माहट आ जाए, फिर आप अपने स्कैल्प पर इसे लगाएं। हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, बालों का टूटना बिल्कुल ही बंद हो जाएगा। और सबसे बड़ा फ़ायदा जो होगा दोस्तों, हेयर रीग्रोथ होगी, नए बाल आएंगे। यदि आपको, जैसे कई बार आपने देखा होगा हमारे गंजापन शुरू हो जाता है, बॉल्डनेस आने लगती है, बाहर जगह जगह पैचेस पड़ जाते हैं, उसमें भी यह बहुत ही फ़ायदा करेगा। Aloevera सबसे ही अच्छा होता है, जो मैंने अभी तक के अनुभव किया है।
तो ये देखिए कितने अच्छे से हमने इसे पीस लिया है और अब इसे मैं इस तरह से बोल में खाली कर रही हूँ। आप अपने बालों की लेंथ के अनुसार ही लें। अभी तो मैंने बहुत आधी ही पत्ती काटी है दोस्तों, पूरी एक पत्ती यदि आप काटेंगे तो बहुत सारा बन जाता है ये। अब आपको इसमें मिलाना है कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल हम सबके पास होता है और इसका रिजल्ट तो आपको पता है, पुराने समय से ही लोग नारियल के तेल का यूज़ करते आ रहे हैं। हमारे बालों को शाइनी बनाता है, बालों को मजबूती देता है नारियल का तेल, और कोई ऑयल लगाने की ज़रूरत नहीं दोस्तों नारियल के तेल के आगे। तो ये देखिए मैंने नारियल का तेल डाल दिया है, इसमें आधी छोटी चम्मच तेल डाला है और Aloevera जेल। दोनों को खूब अच्छी तरह से आप मिक्स करें और इसे बनाकर आप फ्रीज में रख सकते हैं दोस्तों कि आपको बार-बार झंझट ना हो। विटामिन ई का कैप्सूल लिया है, किसी भी मेडिकल स्टोर में आपको ये मिल जाएगी और विटामिन ई हमारे बालों के लिए, हमारे हेयर रीग्रोथ के लिए बेस्ट है और साथ ही साथ बालों में चमक बहुत अच्छी आती है। सिर्फ एक कैप्सूल आपको डालना है। तो इस तरह से कैप्सूल का ये पत्ता खरीद कर रख लें दोस्तों, जब भी आप इसे लगाएं तब आप विटामिन ई का कैप्सूल आपको उसी समय डालना, पहले से डाल कर ना रखें, जेल बनाकर रख सकते हैं, नारियल का तेल डालकर रख सकते हैं, परंतु विटामिन ई आपको लगाते समय ही डालना है। और बस इसके बाद जैसे दोस्तों हम अपने बालों पर तेल लगाते हैं ना, कैसे उंगलियों से लेकर मसाज करते हुए लगाना है। जब भी आप हेयर वॉश करें, सप्ताह में दो बार तो हम सभी हेयर वॉश करते हैं, तो दो बार करें, कई लोग तीन बार भी हेयर वॉश करते हैं। तो सिर धोने से दो घंटे पहले आप इसे लगा लें, सुबह आठ नौ बजे लगा लें। जब भी आप हेयर वॉश करते हैं कम से कम डेढ़ से दो घंटा तो ज़रूर रखें दोस्तों। और Aloevera तो दोस्तों बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे कर, फ़ायदा करता है, चाहे हम अपने चेहरे पर लगाएं, चेहरे के दाग धब्बे दूर करता है, बालों के लिए तो बहुत ही फ़ायदेमंद है। इस तरह से आपको अपने हाथों में लेते जाना, स्कैल्प पर लेते जाना। ये देखिए मैं खुद ही अपने बालों पर अप्लाई करके आपको दिखा रही हूँ। पार्टीशन करते जाएं, खूब अच्छी तरह से स्कैल्प पर आपको मसाज करना है दोस्तों, जैसे तेल की करते हैं ना वैसे ही। जितनी अच्छी मसाज करेंगे उतनी ही ज़्यादा इसके जो पोषक तत्व हैं वह हमारे स्कैल्प पर एब्जॉर्ब होंगे, हमारे इस जो सिर की त्वचा है उसमें अंदर जाएंगे और हमारे बालों को उसका उतना ही फ़ायदा मिलेगा। बालों का झड़ना रुक जाएगा, दो मुँहे बालों से आपको छुटकारा मिलेगा और जो आपके ड्राई बाल हो जाते हैं दोस्तों, जगह जगह से दो मुँहे बाल हो जाते हैं, उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा। तो बहुत ही बढ़िया रेमेडी है। तो मैंने भी आज तक अपने बालों में कभी भी कलर नहीं किया है दोस्तों, आप देख सकते हैं। बस इसी तरह से नेचुरल चीज़ों का हम ध्यान रखेंगे ना तो लंबे समय तक हमारे बाल हेल्दी बने रहेंगे और बालों की समस्याओं से हमें छुटकारा मिलेगा। पूरे सिर पर, पूरे स्कैल्प पर आपको लगाना है, ये देखें, और हल्का हल्का सा मसाज करें, ज़्यादा ताकत से मसाज नहीं करना है, नहीं तो बाल उतने टूटते हैं। और इसे दो घंटे रखें, हेयर वॉश कर सकते हैं। दो घंटे के बाद किसी भी माइल्ड शैम्पू, बहुत ज़्यादा शैम्पू का इस्तेमाल भी न करें यदि बालों को अच्छा रखना है तो। बस मैंने भी अपने पूरे स्कैल्प पे बालों की लंबाई पर लगा लिया है। दो घंटे के बाद हेयर वॉश करें साधारण शैम्पू से। आप सप्ताह में दो से तीन बार लगाएं। वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है दोस्तों, तो इस वीडियो को प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दें। Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब।